तो हाँ जी क्या हाल चाल तो भाई सैमसंग रेडी है अपने गैलक्सी S24 सीरीज के अंदर एक अवेटेडी स्मार्टफोन छोटा भाई जी हाँ जिसका नाम है सैमसंग गैलक्सी S24 FE इसकी launching detail पता चल चुका ऐसे confirm तो नहीं है लेकिन इसकी detail सामने आ चुकी है दिखिने में कैसा होने वाला है सारे चीज confirm हो चुकी है कैमरा क्या होगा और main चीज यह है कि अपने भारण जब launch होगी तो price क्या होने वाली हो वैसे दो ही variance में होगा और दोनों वेरियंस के prices क्या ह होंगी सब बताने वाला हूं दिखिने में कैसा होने वाला है पूरा यहां तक कि आपको यह आप लोग मेरे subscriber हैं पहले से यह जूरे हुए हैं तो मैंने एक short video upload किया था कि जिसकी unboxing video सामने आ चुकी थी तो सब को सामने है भाई साब पूरा खुला किताब है क्योंकि Vietnam के website में इसे sport किया गया था फिर बाद में हटा दिया गया कि side tell सामने आ चुकी जो मैंके साब शेयर करने वाला हूं और कैस के लिए wait करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए सब कूछ in depth बताने वाला हूं तो बन रहिएगा और कैसे पैसे कबाएंगे इस वीडियो के थूरू वो सब ब हो चुकी है तो उमीद तो मुझे कम लग रही कि इस महिने लॉंच होगी यहां तक पता चल जहां तर लग रहा मुझे कि ऑक्टूबर के ही मन्थ में यह लॉंच कर दिया जाएगा लेकिन ऑफिसरी डेट सामने आता है तो मैं आपडेट जरू करूंगा टूइटर यानि की एक्स पर जाके फॉलो कर लिजेगा खैर मैं हूं आपको दोस्तों होस अनूप आप देखरें खूद का टेक चैनल टेकनों क्योंकि आप है तब ही तो मैं हूँ तो वहां जी चलिए देखते हैं भाई साब कि सैमसंग गैलेक्सी S24 FE में क्या खास होने वाली है क्या प्राइ इनने हैं ग्लास का बैक होगा एल्मोणियं फ्रेम ग्लास अचील नहीं आप पर अच्छा लगीगा यहां पर लेकिन फोन का weight बताया है जा रहा है somewhere around 167 gram thickness 7.6 mm साथ ही आपको IP68 की rating देखने को मिलीगी है धूल और पानी दोनों से ही फोन को protect करने वाली यानिकि build quality दमदार है वैसे भी Samsung भाई अपने build quality अच्छी provide करती है even की plastic build भी अच्छा देता है लेकिन दिखने में कैसा होने वाला है चलिए बात करते हैं design की तो दोस्तों देख सकते हैं आप इसकी अभी recently unboxing video leak हुई थी जो कि मैंने shorts video पे भी upload किया था नेकि आप देख सकते हैं back side में वही design है जैसे Samsung Galaxy S24 की line up है YC को follow कर रही है back side में top left में triple individual camera housing देखने को मिलता है जहां पर lady flash है वही center में Samsung की branding देखने को मिलती है वही front side की बात करें तो center punch hole के साथ आप बना flat display देखने को मिलेगा I love flat display बाकि आपको कौन सी type की display अच्छी लगती है flat या curved बताना comment करके तो जाना चाहता हूँ colors की बात करने मल्टिपल colors spot किया गया था पहला है गैरफाइट फिर है blue फिर है silver green और एक yellow color colors बहुत प्यार हैं भाई साथ colors ऐसे Samsung के अच्छी होती है no doubt जब कि अपनी पसंद है लेकि design और colors अपकी अपनी अपनी perspective है मुझे कुछ अलग पसंद होगा अब मुझे अलग पसंद हैगा उसको मैं थासे ज्यादा मतलब नहीं इतना मतलब prefer करता हूँ कि हाँ आपको यही पसंद होना चाहिए लेकि सवाल है कि content consume करने में display quality कैसी होगी चलिए बात करते हैं display की दोस्तों display की बात के तो large displays बार है जब अर्दस है लेकिन display quality वही है जो S23 FE में था जी है यहां मिलेगा 6.7 इंच की 10 bit का dynamic AMOLED 2X pen है 2340 x 1080 pixel की skin resolution 20 इंच का spec ratio 385 पीपे की pixel density 1900 इंच की peak brightness 120 Hz की refresh rate to 40 Hz की touch sampling rate HDR 10 plus wide wind L1 सपोर्ष शांदार है मुझे एक चीज अच्छी लगी brightness की इतना brightness ना इनफ है यह 6,000 पैतार सो कोई मतलम नहीं है आपके आँखो कोई problem करीगी यहां पर आपके देखाएं इंडोर आटो की visibility में कोई दिक्केत नहीं है content consume करने में literally मजा आने वाला उससे Samsung की display और top awesome होता है जो Samsung जो use करते हुआ है वहीं बता सकते है जिनको नहीं पता है ना तो फालतों की comment ज़रूर करेंगे भाई साब display तो एक ही है लेंगे display कोई जबर्दस है 6.7 10 bit के HDR 10 plus wide wide 11 L1 है support शांदार है color साब को अच्छी मिलने वाला है अब सवाल एक भाई साब इस सब को चलाने के दिमाग कोंसा यूज किया गया है यह प्रोसेसर कोंसा यूज किया गया है चलिए बात करते हैं performance की दोस्तों performance की बात करें ना इस device को शक्ती देगी in-house Samsung कहिए in-house तरियर किया गया Exynos 2400 e-processor अब देखिए यह क्या है ना जो S24 में देखने को मिला ना S24 सब सेरीज में Exynos 2400 उसी कताव साब डाउन ग्रेड है तो असा मतलब हलका सा मतलब डाउन ग्रेड किया गया है लेकिंग क्वालिटी आपको वही मिलने वाली है हलका मुलका तब फर्क होगा 4 nm के फैब्रिकेशन बनाए गया है इनर्जी इफिसेंसी अच्छी है हीटिंग और से काफी कम देखन को मिला भी है प्रस सेमसंग तरफ से थर्मल मैनेजमेंट का सपोर्ट वी शांदार ऑक्तिमाईज़सन अच्छी की गई है कितना पावफुल है चलिए नजबर्टस के रॉस वित्रफ यहाँ बता दे 10 कोर का जीप्यू है पहला है 1 कोटेक्स X4 जो कि 3.11 GHz कोलक किया गया है वही 5 कोटेक्स A720 जो कि 2.9 GHz कोलक किया गया है वही 4 कोटेक्स A520 जो कि 1.96 GHz कोलक किया गया है परफॉर्मेंस और शांदार ही यहाँ पर जब बर्दर से कोई सिकायत नहीं आएगी अच्छी है बताऊंगा आगे गेमिंग अराम से आप 69 tips से कर सकते हैं अब Samsung कितना सपोर्ट करती बाता लग है यहाँ मिलेगा X-Clips 940 GHz पे साथी प्रॉलों नहीं है और शांदार कोई दिकतनी परफॉर्मेंस शांदार है वैसा आपको बता दूं कि Samsung गेमिंग सेंटरी फोन नहीं बनाती है तो उतना लंबा आप गेमिंग नहीं कर पाएंगे इसमें बाकी के जो डेलाइट जो आपकी परफॉर्मेंस है ना वो आपको अच्छे से निगाते दे देता है अब सवाल है इमेज करचा करेंगे वीडियो रिकॉर्ड करेंगे सेफ लेंगे क्वाटिक ऐसी होगी चलिए बात करते हैं कैमरा की दूस्तों कैमरा की बात करें कैमरा जबरदस है उसे सैमसंग की ब्रैंदिंग हमें नंबर पे मत जाना सैमसंग की ऑप्टमाइजेशन अच्छी की गई है यहां बड़ ट्रिपल कैमरा काम कहा है पहला है 50 मेगा पिक्सल में सेंसर OIA सपोर्ट के साथ वहीं 12 मेगा पिक्सल का अल्टरावाइड एंगर लेंस वहीं 8 मेगा पिक्सल का टेली फोर्टो लेंस OIA सपोर्ट के साथ 3X ऑप्टिकल जूम वहीं 30X डिजिटल जूम सपोर्ट करती है जहां से 8K 24fps 4K 60fps 1080 टूफोर्ट कर सकते हैं वहीं वंपर होने वाली है रही बाद Sensor की जो सायर बता या जरा कि Samsung अपना ही sensor यूज़ करेगा Samsung कही sensor यूज़ करेगी Samsung अपने ही सब यूज़ कर रही है तो कहीं वाज दुसरे का लेगी कहीं कहीं पचले Sony का sensor भी यूज़ किया जा सकता है डिटल सामने आगा मैं आपको अपडेट जरूर करूँगा लेकिन आपके खूपसुरा चेहरों के अपचा के रिल सौर्स आने के लिए 10 मेगा पिक्सल का सेर्फी कैमरा प्रोवाइड किया गिया जहांसे 4K 1080 से रिकॉर्ड कर सकते हैं फिर से बता रहा हूँ देखिए यहाँ जो एक्चुल बैटरी है वो मिलेगा जैने कि इस इस मार्फों को जान फोकने के लिए मिलेगा पूरे 4565MH की बैटरी 25W की चानिंग सपोर्ट 15W की वाइलेस और रिवर्स वाइलेस से देखने को मिलेगा चार्जर घंटा देखने को नहीं मिलने वाला है लेकिन बता दे ब्रैंड इसे 4700MH या 4800MH बोलके एड़र्टाइज करने वाली है लेकिन एक्चुल यहीं मिलने वाला 4565 वाला मिलेगा यहाँ पर बैक अप ठीक निकाल देता है प्राइबिसी की अन्डर डिस्पेफिंगा प्रिंस सेंसर फेस्ट लगापसर डेफिनेटी मिलेगा सेंसर में सारी सेंसर मिलते है अक्चलरो मीटर जैरो इसको प्रॉक्सिमिटी फना रिकाँ च्टर पुटर एंड़सी अब बात करें इसके सॉफ्ट्वेर की दोस्तों सॉफ्ट्वेर की बात करना तो ले टेस्ट एंड्रॉइड 14 को पर आउट अफ डिवसाटी वन युवाई 6.1.1 पर ये रंग करेगा बलोड बे नहीं होते वाईसा अब बात करेंगे इसके वेडियंस और प्राइस दो ही वेडियंस है उसकी प्राइस सामने है बताने वाला हूँ थोगा उपर नीचे हो सकता है बताने जा रहा हूँ नेकर उससे पहले बता दूँ एक अपना टार्गेट है वाईसा महनत करता हूँ बसा मोटिवेशन चाहिए बस क्या करना है आपके लिए फ्री है मस लाइक कर दीजिए केबल 200 लाइक टार्गेट है पहुचा दीजिए शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड और फ्रेंड और फ्रेंड साथ अब भाई 55,000 मान के चलिए बेस विर उसका है यहने 54,999 ओफ और लगाएंगे यह 52 तक आ जाएगा आपके हिसाब से क्या है मत्तब प्राइस जस्टिफाई करती है नहीं तो आपके हिसाब से प्राइस क्या होने चाहिए और आप हैसे चेंजिस क्या क्या हो चाहिए कितने एक्साइटेड सैमसंग गलेक्सी अटिफोर फी को लेकर बताएं कमेंट करके लेकिए कमेंट जरू किजिए अपना ओपनियन शेर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स इसलिए होती है अब कमेंट अपना अपना ओपनियन शेर किजिए होचाते जो नए व्यूवर साथे उनको भी हैल्ट मिल जाए उनको भी एक आइडिया मिल जाए हाँ बाइस सही बता रहे है तो अच्छा लगता है अपना भी हम ओपनियन उसमें कमेंट में भी रिप्लाइ कर देंगे तो आप अपना ओपनियन शेर किजिएगा और कमेंट जरू किजिएगा कि कमेंट करेंगे तभी चांसे इंक्रीज होते हैं पैसे कमाने के मंडे टू सेटर्डे यानि संदे वाले इवेंट भी कमेंट जो करते हैं नया वीडियो अप्लोड होगा संदे के टाइम पे उसी में ही आपको रैमडेमली कमेंट सेलेट करके आप सब का नाम है नाउस होता है किसी एक बिनर का अब प्यार ज्यादा रहा तो दो विनर के हो जाता है प्राइज मनी क्या होगी सब कुछ बताया जाता भाई यहां पर प्राइज मनी कैसे क्लेव करना सब कुछ बताया जाएगा इसलिए कहता हूँ कमेंट करिए प्यार बरसाइए लाइक करिए शेर करिए सब्सक्राइब कर जिए कि यगरा नमबर आपको तो नहीं है फ्री मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक साथ तब तक के लिए जैहिन जै भारत झालmemा झाल झाल कर तो नहीं है कर दोसक्राइब कनसे जै के ल कहाल दोसक्राइब झाल झाल